ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, कल 24 मई दोपहर को the Kashmir files के प्रोड्यूसर Abhishek Agarwal जी ने उनकी आने वाली अगली फिल्म Tiger Nageswara Rao, जिसमें Ravi Teja जी मुख्य भूमिका में होने वाले हैं, उसके फर्स्ट लुक पोस्टर को उन्होंने रिलीज़ किया। काफ़ी ग्रैंड रिलीज़ था ये। एक ब्रिज पर उन्होंने ट्रेन को रोका, मतलब रोका मतलब पहले से उन्होंने वो व्यवस्था की होगी, उस ट्रेन में पूरा उन्होंने एक सीन क्रिएट किया और ब्रिज के ऊपर से उन्होंने पोस्टर को, एक बहुत बड़े पोस्टर को उन्होंने नीचे उतारा। तो काफ़ी बड़े लेवल पर वो वे इस फिल्म को रिलीज़ करने वाले हैं। 20 अक्टूबर को ये फिल्म थिएटर में रिलीज़ होगी। डेढ़ मिनट का ये कुल मिलाकर Teaser है और कोई भी इस Teaser को जो देखेगा एकदम से उसकी इस फिल्म को देखने की उत्सुकता बढ़ जाएगी। जिस प्रकार से Stuartpuram इस गांव का वर्णन Teaser में किया गया है, हिंदी जो Teaser है उसमें जॉन अब्राहम की आवाज़ आपको बैकग्राउंड में सुनाई देगी वॉइस ओवर में। तो Stuartpuram इस गांव का जिस प्रकार से वर्णन किया जाता है, एकदम से हम हम जानना चाहते हैं कि भाई आखिर ये ऐसा कौन सा गांव है और क्या सच में ऐसा कोई गांव आंध्र प्रदेश में है। और फिर Teaser के एंडिंग में Ravi Teja जी का लुक रिवील होता है, सामने आता है। शुरुआत में तो बिल्कुल एक बाघ ही लगता है, क्योंकि Nageshwara Rao उनके एक पात्र का जो नाम है उसे टाइगर ही कहा गया है, Tiger Nageswara Rao. तो शुरुआत में बिल्कुल किसी बाघ का ही उन्होंने जैसे फोटो लगाया हो ऐसे लगता है, पर एकदम से कुछ सेकंड के बाद में फिर Ravi Teja जी का लुक सामने आता है। ओवरऑल काफ़ी बढ़िया Teaser था। मैं पर्सनली बहुत उत्सुक हूँ इस फिल्म को देखने के लिए। और मेरी उत्सुकता का एक कारण और ये भी है कि ये जो Stuartpuram गांव है, पहली बार मैंने जब Teaser में इसका नाम सुना तो मुझे लगा कि यार ये शायद कोई काल्पनिक ऐसा नाम उन्होंने यूज़ किया होगा। हालांकि सत्य घटनाओं से प्रेरित इसकी कहानी को कहा जा रहा है, पर फिर भी मुझे लगा कि शायद कुछ उन्होंने गांव का नाम ऐसा काल्पनिक ले लिया होगा, ऐसा थोड़ी ना कोई गांव होगा भारत में Stuartpuram. तो मैंने थोड़ा सा गूगल पर सर्च किया तो पता चला कि भाई ये तो सच में एक गाँव है और इसका इतिहास तो ब्रिटिश काल से जुड़ा हुआ है। और जिस समाज के लोग यहाँ पर बसते हैं, जो जनजातीय समूह है यरुकुल समाज के, तो उनका भी काफ़ी प्राचीन ऐसा इतिहास है। और ब्रिटिशों ने किस प्रकार से उन्हें क्रिमिनल ट्राइब का एक एक टैग उन पर लगा दिया था, कैसे ब्रिटिशों ने उन पर अत्याचार किए थे, इसका एक पूरा बड़ा इतिहास है। मैं इसके बारे में काफ़ी मैंने थोड़ा सा जो पढ़ा है उस पर हम आगे चर्चा करेंगे, आपको भी बहुत कुछ इसके माध्यम से जानने को मिलेगा। तो अब पता नहीं वे फिल्म में कितना दिखाएंगे, क्या दिखाएंगे, या ये केवल एक मसाला एक्शन फिल्म होगी, या इस इतिहास के बारे में भी कुछ वे वर्णन करेंगे या नहीं करेंगे, वो तो फिल्म रिलीज़ होने के बाद में या जब ट्रेलर रिलीज़ होगा तभी हमें पता चलेगा। पर अभी जो मैंने इस Stuartpuram के बारे में पढ़ा तो सच में मैं और ज़्यादा उत्सुक हो गया हूँ इस फिल्म को देखने के लिए। देखिए, ये जो यरुकुल जनजातीय समूह है वे घुमंतु होते थे, अलग अलग जगहों पर जाकर अपनी जो आजीविका के उनके साधन होते थे वहाँ पर वे अपना जीवन यापन करते थे।
और कई सारे उनकी आजीविका के साधन थे। आ, सबसे मुख्य तो जो अनाज है, गेहूँ, धान आदि, उसका और उसके साथ में ही नमक, इनका वे व्यापार करते थे। The Yerukuls were originally traders of grain and salt used to operate across the Madras Presidency. The men loaded their goods on donkeys and bullocks and traveled with their families, supplying essential goods for the coast to far-flung areas in, uh, areas in the interior. तो बैलगाड़ी पर वे ये जो अनाज आदि है या नमक आदि, उसको वे पहुंचाते थे अपनी बैलगाड़ियों पर एक जगह से दूसरी जगह पर, और ये ही ट्रेडिंग का, व्यापार का, उनकी ये आजीविका का मुख्य साधन था। पर फिर 1850 में ब्रिटिशों ने अपने स्वार्थ के लिए जो उनकी इंडस्ट्रीज़ आदि, कंपनीज आदि थी, उनके सामान को लाने ले जाने के लिए, उसके रॉ मटेरियल को लाने ले जाने के लिए उन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी में रेलवे को लाया, रस्तों रास्ते वहाँ पर बनाए गए। और फिर जो येरुकुल समाज का जो आजीविका का साधन था, सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँचाना बैलगाड़ी से, वो बंद हो गया, क्योंकि रेलवे से, रस्तों से सामान और आसानी से और तेज़ी से पहुंचने लगा। पर येरुकुल समाज के पास में आजीविका के और भी कुछ साधन थे। वे जंगल से कुछ टहनियों को, पत्तियों को लाकर उनसे अलग अलग सामान बनाते थे, जैसे कि झाड़ू बनाना या फिर चटाई बनाना, या जो छोटी सी टोपली होती है, बास्केट, मराठी में टोपली कहते हैं, इंग्लिश में बास्केट, तो ये पत्तों से, टहनियों से वे बनाते थे। मैंने तो अभी हमारे गांव में तो अभी तक भी मैं देखता आया हूँ, जो नारियल की पत्तियाँ होती है बड़ी बड़ी, उससे झाड़ू बनाया जाता है, अभी भी बना बनाते हैं हमारे गांव में, तो मैं बचपन से ही ये देखते आया हूँ। तो वे भी जो येरुकुल समाज के लोग थे, वे जंगलों से इस प्रकार से साधन लाकर, पत्ते आदि लाकर उससे ये अलग अलग वस्तुएं बनाकर बेचते थे। पर ब्रिटिशों के आंखों में तो, ब्रिटिशों को तो ये भी सहन नहीं हुआ। उन्होंने अलग अलग लॉज, कानून वगैरह लाकर जंगलों से सामान ले जाने पर बंदी लगा दी। तो ये जो आजीविका का साधन था येरुकुल समाज का, वो भी बंद हो गया। पर इसके अलावा उनके पास में कुछ कला भी थी, नृत्य, संगीत, शारीरिक कसरत करके दिखाना, या फिर ज्योतिष कला भी उनके पास, जो भविष्य भी वे बताते थे। तो ये उन्होंने शुरू कर दिया। और फिर इस कारण से उनकी ये जो अलग अलग कला थी, नृत्य हो, संगीत हो, नाट्य हो, शारीरिक कसरत आदि करके दिखाना, इसके लिए अलग अलग क्षेत्र के कई सारे आजू बाजू के गाँव के लोग उन्हें देखने के लिए आने लग गए। ब्रिटिशों को फिर ये और ज़्यादा प्रॉब्लम लगने लगी बड़ी कि भाई ये तो लोगों को, समाज को जागृत कर सकते हैं अपनी कला के माध्यम से। तो ब्रिटिशों ने उस पर भी बंदी लगा ली, बंदी लगा दी। मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। They were also acrobats, dancers, singers and fortune tellers, but the big crowds they attracted in public places made the colonial administration nervous. और इसके बाद में फिर ब्रिटिशों ने, जैसा कि उन्होंने भारत भर में अलग अलग जगहों पर किया, जो भी हमारे जनजातीय समूह थे उनमें से कईयों पर क्रिमिनल ट्राइब का ठप्पा ब्रिटिशों ने लगा दिया था। तो येरुकुल समाज पर भी उन्होंने इसी प्रकार से क्रिमिनल ट्राइब का ठप्पा लगा दिया। इसके लिए उन्होंने मिशनरियों का सहारा लिया। ब्रिटिशों का तो मुख्य उद्देश्य ही था भारत में आने का, भारत को कन्वर्ट करना, सो कॉल्ड हमें सिविलाइज्ड करने के नाम पर। इसके बारे में अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो मेरा ये फेमिनिस्ट महाभारत पर दीपिका पादुकोण के साथ एक महाभारत अनाउंस हुई थी 2019 में, उस पर मैंने जो वीडियो बनाया था वो आप देखना, उसमें पूरे मैंने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ बहुत डिटेल में बात की है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में बोर्डन प्रोफेसर ऑफ संस्कृत का पूरा एक अलग से डिपार्टमेंट है, आज भी है, उस समय वो काफ़ी सक्रिय था ब्रिटिशों के समय। उस डिपार्टमेंट की स्थापना ही इस उद्देश्य से की गई थी कि भारत को जल्द से जल्द हम कैसे कन्वर्ट कर सके। मैक्स मूलर जो वो पद था उसके लिए इलेक्शंस होते थे, मैक्स मूलर भी उस इलेक्शन के लिए लड़ा था। पूरे इंग्लैंड से ट्रेनों ट्रेनों से लोग वहाँ पर आते थे उस इलेक्शन में वोट करने के लिए। चर्चा आदि होती थी इलेक्शन से पहले कि कौन जो उम्मीदवार खड़े होते थे, कौन ज़्यादा जल्दी से जल्दी भारतीय संस्कृति को समाप्त करके सभी को वहाँ पर कन्वर्ट कर सकता है। तो उनका तो मुख्य उद्देश्य ही कन्वर्ट करना था, भारत को लूटना और कन्वर्ट करना। और इसके लिए उन्होंने बहुत गंदी से गंदी चाल चली है, हिंदुओं को जात पात में बांटना, तोड़ो और फूट डालो और राज करो, यही स्ट्रेटेजी उनकी होती थी। तो अलग अलग जो जनजातीय समूह थे जो शहरों से दूर आदि रहते थे, तो उन पर क्रिमिनल ट्राइब का ठप्पा पहले ब्रिटिश लगा देते थे। उनकी आजीविका के जितने भी साधन होते थे उन पर बंदी डाल देते थे, तो उनके पास में कोई चारा ही नहीं बचता था। फिर उनकी मदद के लिए ब्रिटिश भेजते थे मिशनरियों को, और फिर उन्हें सिस्टमेटिक वे में कन्वर्ट किया जाता था। मिशनरीज उनको ब्रेन वॉश करते थे भारत के विरुद्ध, भारतीय संस्कृति के विरुद्ध या संस्कृत भाषा के विरुद्ध, हमारे कल्चर के विरुद्ध। सिस्टमेटिक वे में मिशनरीज वहाँ पर ब्रेन वॉश करते थे। मिशनरियों को कई सैकड़ों सैकड़ों एकड़ भी एकड़ ज़मीन भी ब्रिटिशों ने उस कालखंड में दी थी। तो ये सब कुछ वहाँ पर बहुत सिस्टमेटिक वे में देश भर में ब्रिटिशों ने ये किया है। भगवान बिरसा मुंडा जी ने इसका खुलकर विरोध किया था। इसी कारण से भगवान बिरसा मुंडा जी ब्रिटिशों की आंखों की किरकिरी बन गए थे। अब बचपन में तो भगवान बिरसा मुंडा जी को कन्वर्ट होना पड़ा था शिक्षा प्राप्त करने के लिए, पर बाद में उन्होंने फिर से घर वापसी की सनातन संस्कृति में, वैष्णव पंथ को उन्होंने स्वीकारा। और फिर जो उनके अनुयायी थे, आदिवासी समाज के जितने भी लोग हैं, उन्हें उन्होंने उपदेश दिया कि अपनी संस्कृति की रक्षा करिए, मिशनरीज का विरोध, मिशनरी के मिशनरीज के इस एजेंडा के अगेंस्ट वे जीवन भर लड़ते रहे। और ब्रिटिशों के लिए इतना इतनी बड़ी समस्या हो गई थी, वे कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे। इस कारण से फिर उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा जी को जेल में विष देकर उनकी हत्या की और उनके सैकड़ों सैकड़ों अनुयायियों पर अंधाधुंध गोली मार, अंधाधुंध फायरिंग उन्होंने की। उनके सैकड़ों सैकड़ों अनुयायी भगवान बिरसा मुंडा जी के वीर गति को प्राप्त हुए थे।
तो जो येरुकुल समाज है उनके साथ भी ब्रिटिशों ने यही किया। उनकी आजीविका के जो साधन थे, पहले जो वो व्यापार करते थे उस पर बंदी ला दी, उसके बाद में जंगल से लाने वाले सामान पर बंदी ला दी, उनकी जो कला थी उस कला को परफॉर्म करने पर भी ब्रिटिशों ने बंदी ला दी। और उसके बाद में उन्होंने किसे भेजा? मिशनरियों को। देखिए मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। The book Criminology और the Indian criminal and what to do with him, being a review of the work of the Salvation Army among the prisoners, habituals and criminal tribes of India, which was authored by Commissioner Frederick Booth Tucker of the Salvation Army and published in 1916, was instrumental in giving currency and respectability to the notion that Yerukuls were criminals. तो सेल्वेशन आर्मी का ये जो कमिश्नर था फ्रेडरिक बूथ टकर, उसको ये मुख्य मुख्यतः जिम्मेदारी सौंपी गई थी। अब ये सेल्वेशन आर्मी क्या है? The Salvation Army, a Protestant Christian charitable organisation, was an influential handmaiden of the empire, and the British looked to their expertise in reforming reforming these uh, itinerant nomadic tribes by setting them in one place. मतलब ये जो घुमंतु जनजातीय समूह था, एक जगह से दूसरी जगह पर जाकर भी अपनी आजीविका से जीवन यापन करते थे, तो ब्रिटिशों ने सेल्वेशन आर्मी को, जो एक क्रिश्चियन चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन था, उनको जिम्मेदारी सौंप दी रिफॉर्म करने की। वो कहते हैं, मतलब उनका तो वो तो ये कहते ही थे इस देश की संस्कृति को नष्ट करने को वे सिविलाइज्ड करना कहते थे ब्रिटिश। तो यहाँ पर यहाँ पर भी उन्होंने रिफॉर्म जैसा शब्द का उपयोग किया है। तो ये रिफॉर्म करने की जिम्मेदारी सेल्वेशन आर्मी को सौंप दी। और फिर ये जो घुमंतु जनजातीय समूह था उन्हें अलग अलग ऐसी कॉलोनीज बनाकर वहाँ पर सेटल किया गया। क्यों सेटल किया, क्या उद्देश्य था? कन्वर्जन तो उद्देश्य था ही, पर ब्रिटिश उनसे उन, उन्हें एक प्रकार से बंधुआ मजदूर बनाकर उनसे काम लेना चाहते थे। उनकी जो इंडस्ट्रीज थी, कंपनीज थी वहाँ पर। और हमारे इस येरुकुल जनजातीय समाज को इन कॉलोनीज में बसाने की, सेटल करने की जिम्मेदारी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उस समय की मद्रास गवर्नमेंट के गृह सदस्य हेरल्ड स्टुअर्ट को दी। हेरल्ड स्टुअर्ट ने फिर सेल्वेशन आर्मी से मदद ली और इन दोनों ने मिलकर, सेल्वेशन आर्मी और हेरल्ड स्टुअर्ट, इन्होंने मिलकर वहां पर कॉलोनीज बनाई और फिर हेरल्ड स्टुअर्ट के नाम पर ही उस जगह को Stuartpuram कहा जाने लगा। देखिए मैं आपको पढ़कर बताता हूं। The development of the colony was not easy. Men and women were trained in farming, draining the land, plantation of gardens and construction of buildings. Two schools were established. Around 6,000 Yerukuls began to live there, and over time the settlement grew, sustained by the women and men turning into wage workers at the Indian Leaf Tobacco Company, which had been operating in Guntur since 1908. एक प्रकार से ब्रिटिशों का मुख्य उद्देश्य था उनको एक अपने बंधुआ मजदूरों की तरह उनसे काम लेना, और फिर जो मिशनरीज थी वे उनको ब्रेन वॉश करने का काम करती थी, कन्वर्ट करने का, और जो हिंदू समाज में फूट डालने का काम करती थी कि किस प्रकार पहले तो उनको खुद ही आजीविका के सारे साधन उनके चारों तरफ से बंद कर दो, और फिर समाज के अन्य जो हिंदू है, समाज के अलग अलग वर्ग, उनके विरुद्ध भड़काना, उकसाना। इससे मिशनरियों का काम और ज़्यादा आसान हो जाता था कन्वर्ट करने का। आज भी आदिवासी क्षेत्रों में अगर आप जाएंगे, मैं तो कई सारे आदिवासी क्षेत्रों में गया हुआ हूँ, वहाँ पर मिशनरीज इसी प्रकार से लोगों को भड़का कर, उकसा कर, उन अपने ही हिंदू संस्कृति के विरुद्ध, कल्चर के विरुद्ध उकसा कर वे कन्वर्ट करते हैं। और इसमें नक्सलियों की भी काफ़ी उन्हें हेल्प होती है, बाहर से लगातार इसके लिए फंडिंग्स भी होती है। और फिर वामपंथी फिल्म मेकर्स अपनी फिल्मों के माध्यम से समाज में यही जात पात का जहर, कुछ घटनाओं को उठाकर उनके एजेंडा को सूट करने वाली, फिर उनको तोड़ मरोड़ कर पूर्ण रूप से तथ्यों को बिगाड़ कर, विकृत करके फिर उस पर फिल्में बनाकर समाज को और ज़्यादा बांटने का काम वामपंथी फिल्म मेकर्स करते हैं। हाल ही के समय में हमने अलग अलग फिल्मों के माध्यम से देखा हुआ है। विशेषतः तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में अगर आप देखेंगे तो वामपंथी फिल्म मेकर्स ये बहुत तेज़ी से और लगातार पिछले पाँच सात वर्षों से कर रहे हैं। तो एक तरफ तो वामपंथी फिल्म मेकर्स इस प्रकार से अपने एजेंडा को पुश करते हैं और दूसरी तरफ जो वामपंथी इतिहासकार है उन्होंने भी स्वतंत्रता के बाद में ब्रिटिशों के इसी नैरेटिव को आगे पुश किया है, बढ़ाया है। वामपंथी इतिहासकारों ने भी इतिहास में ब्रिटिशों के पॉइंट ऑफ व्यू से ही ये लिखा कि भाई ब्रिटिश तो रिफॉर्म करने वाले थे, उन्होंने तो सिविलाइज किया, हमारा देश तो साफ सफेरों वाला था, और ब्रिटिशों ने यहाँ पर लोगों का विकास किया, और जो समाज के उच्च वर्ग के जो हिंदू है, संपन्न जो हिंदू है, वे अत्याचारी थे। और यही नैरेटिव आपको बॉलीवुड की शमशेरा फिल्म में भी देखने को मिल जाएगा, रणबीर कपूर जो मुख्य भूमिका में थे, यही सेम एग्जैक्ट नैरेटिव कि ब्रिटिश और सनातन संस्कृति की परंपराओं का पालन करने वाले जो हिंदू है, ये दोनों एक साथ में मिलकर समाज के गरीब और पिछड़े वर्ग के हिंदुओं पर अत्याचार करते थे। ये ब्रिटिशों का भी यही नैरेटिव था, मिशनरीज भी हिंदुओं को कन्वर्ट करने के लिए यही प्रोपेगेंडा वो स्प्रेड करते थे। स्वतंत्रता के बाद में फिर वामपंथी इतिहासकारों ने भी इसी नैरेटिव को उन्होंने साहित्य के माध्यम से, पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से, कला और साहित्य के क्षेत्र के माध्यम से, फिल्मों के माध्यम से इसी नैरेटिव को उन्होंने पुश किया है। अब Stuartpuram गांव के बारे में मैंने जो आपको जानकारी दी वो मैंने द हिंदू का ये आर्टिकल है इसमें से पढ़ कर दी, क्योंकि ज़्यादा कुछ जानकारी गूगल पर अवेलेबल नहीं है। एक वायर का और दूसरा द हिंदू का आर्टिकल मुझे मिला सर्च करने के बाद, तो उसमें से <laughs> वायर की अपेक्षा मुझे लगा कि चलो द हिंदू ठीक है, वैसे द हिंदू भी वामपंथी विचारधारा से ही है, पर फिर भी वायर की अपेक्षा चलो ठीक है, इसलिए मैंने उनका यह आर्टिकल पढ़ा। हालांकि ये जो कुछ भी ब्रिटिशों ने हमें आपस में बांटने के लिए, जात पात के नाम पर लड़ाने के लिए, समाज के अलग अलग वर्गों में जो खाई ब्रिटिशों ने फूट डालो राज करो जो नीति उन्होंने अपनाई थी, उसको काउंटर करने वाली फिल्में अभी लगातार बनाने की आवश्यकता है। मैं तो चाहता हूँ कि भगवान बिरसा मुंडा जी पर विवेक अग्निहोत्री जी या जो भी राष्ट्रवादी विचारधारा के कोई फिल्म मेकर हो, उन्हें फिल्म बनानी चाहिए। ये सबसे ज़्यादा आवश्यक है कि ये जो नैरेटिव ब्रिटिशों ने इतने लंबे समय तक चलाया, स्वतंत्रता के बाद में वामपंथी इतिहासकारों ने, फिल्म मेकर्स ने भी लगातार ये इस नैरेटिव को पुश करने वाला कंटेंट वे आज भी बनाते जा रहे हैं, इसको काउंटर करने वाला भी उसी मात्रा में, उससे भी अधिक कंटेंट बनना चाहिए। अब Nageshwara Rao, जिन पर ये फिल्म आधारित होने वाली है, आ, उनके बारे में द हिंदू के आर्टिकल में आ, क्या लिखा है देखिए, उन्होंने क्या कहा वो भी इसमें बताया हुआ है। The dusty road by the church leads to the home of Karedulla Nageswara Rao. It's a simple house with a veranda, living room and a, and a kitchen. He was once a convict. Now, like most members of his community, he spends his time translating the Bible into his native Yerukul language. Nageshwar Rao, उन्होंने बताया कि किस प्रकार से कितनी पीड़ाओं का उन्हें सामना करना पड़ा, आजीविका के कोई साधन नहीं थे, खेती बाड़ी भी थी पर वो कुछ महीनों के ऐसे ही, कुछ महीने ही उससे कुछ उत्प, कुछ आजीविका चलती थी। तो फिर उन्हें किस प्रकार से अपराध का रास्ता चुनना पड़ा। फिर वे जेल में भी गए थे उनकी पत्नी के साथ में, जेल में ही उन्हें उनकी पत्नी ने बेटी को जन्म दिया और वहाँ पर फिर जब बेटी का जन्म हुआ उसके बाद में उन्होंने अपराध का रास्ता छोड़ने का निर्णय लिया और फिर उनकी बेटी अभी टीचर है, शिक्षिका है और वे उनकी मदद भी करती है। While serving a jail sentence along with her husband, Rao's wife gave birth to a daughter in 1984. We named her Jnana Jyoti. कितना सुंदर नाम है देखिए, Jnana Jyoti. Rao says, I remember we had a baby shower function in the jail premises where most guests were prison officials. That's when I decided to change. उस समय उन्होंने बदलने का निर्णय लिया। Today my daughter works as a teacher, she supports us. तो Nageshwara Rao जी के जीवन पर ये फिल्म आधारित होने वाली है। मैं बहुत उत्सुक हूँ Teaser देखकर भी, और ये पूरा Stuartpuram के बारे में मैंने जो कुछ भी पढ़ा, अब इस फिल्म में वे क्या दिखाएंगे, केवल एक प्योर मसाला एक्शन फिल्म ये होगी कोई या कुछ इस, इस बहुत ही दुखद और पीड़ादायी ऐसे इतिहास के बारे में, ब्रिटिशों के अत्याचारों के बारे में भी क्या बताया जाएगा, या ये जो उनकी फूट डालो राज करो की राज जो नीति थी या जो मिशनरियों ने वहाँ पर जो किया, पर क्या क्या वो दिखाएंगे नहीं दिखाएंगे, मैं तो पर्सनली बहुत उत्सुक हूँ इस फिल्म को देखने के लिए।
बाकी दोस्तों, ब्रिटिशों की ये जो फूट डालो और राज करो की नीति थी, इसको काउंटर करने के लिए आज हमें क्या करना चाहिए, आपको क्या लगता है? मेरे अनुसार तो जो वामपंथी फिल्म मेकर्स प्रोपेगेंडा फिल्में बनाते हैं शमशेरा जैसी, उसके अगेंस्ट, उसके विपरीत हमें और कई सारी ऐसी फिल्में बनानी चाहिए। भगवान बिरसा मुंडा जी के जीवन पर विशेषतः फिल्म बननी चाहिए। आपके इस पर क्या विचार है, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।